Hello students, welcome again to learn with dritiman. आज हम करेंगे चैप्टर नंबर फोर के क्वेश्चन आंसर। आप लोगों ने चैप्टर अच्छे से रीड कर लिया होगा। अब हम इसके क्वेश्चन आंसर करेंगे तो आप लोगों को बहुत ही आसान तरीके से समझ में आएँगे। राजस्थान में प्रस्तर युग के अवशेष किन नदियों के किनारे विकसित हुए हैं? राजस्थान में प्रस्तर युग के अवशेष यानी पाषाण युग के अवशेष जो है वह किन नदियों के किनारे विकसित हुए हैं? बनास नदी, गंभीरी नदी, बेड़च नदी और चंबल नदी के किनारे विकसित हुए। धातुओं में मानव ने सर्वप्रथम किस धातु का प्रयोग किया था? धातुओं में मानव ने सबसे पहले तांबे का प्रयोग किया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थ्री। देखिए, जो बच्चे rbsc की बुक जो है नहीं पढ़ रहे हैं तो पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि कोई भी एग्जाम आपके rpsc लेवल का तो वहाँ पर आपको ये बुक में से ही क्वेश्चन आंसर पूछे जाते हैं, ठीक है। तो अच्छे से इन बुक्स को पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए। क्वेश्चन थ्री है, राजस्थान में ताम्र सभ्यता के अवशेष कहाँ से प्राप्त हुए? राजस्थान में ताम्र सभ्यता के अवशेष कहाँ से प्राप्त हुए? तो इसका आंसर है कालीबंगा, गणेश्वर और आहड़ सभ्यता। कालीबंगा सभ्यता किस नदी के किनारे स्थित है? कालीबंगा सभ्यता किस नदी के किनारे स्थित है? तो यह घग्गर नदी के किनारे स्थित है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव, कालीबंगा सभ्यता की खोज किसने की? कालीबंगा सभ्यता की खोज करने वाले थे अमलानंद घोष। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्स। डिटेल में मैंने आप लोगों को चैप्टर पढ़ा दिया है, यहाँ पर मैं केवल क्वेश्चन आंसर डिस्कस करूँगी। कालीबंगा सभ्यता राजस्थान के किस जिले से संबंधित है? तो यह हनुमानगढ़ जिले से संबंधित है और घग्गर नदी के किनारे यह सभ्यता विकसित हुई थी। अमलानंद घोष की सभ्यता की पहचान के बाद कालीबंगा से उत्खनन करने वाला जो व्यक्ति थे वो कौन थे? अमलानंद घोष। इन्होंने क्या की थी? पहचान की थी इस सभ्यता की, और यहाँ पर जो खुदाई की थी वो बी बी लाल और बी के थापर ने की थी। क्वेश्चन एट, कालीबंगा सभ्यता में नालियाँ किससे बनी हुई थी? तो ये एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है कि कालीबंगा सभ्यता में नालियाँ जो थी वो किससे बनी हुई थी? तो यह लकड़ी की भी बनी थी और ईंटों की भी बनी थी। कालीबंगा में मकान बनाने के लिए प्रयोग किया जाता था, तो मकान बनाने के लिए प्रयोग करते थे ईंटों का, ठीक है। तो ईंटों का प्रयोग जो है वो कालीबंगा सभ्यता में किया जाता था। नेक्स्ट है, कालीबंगा में अग्नि वेदिकाएँ कहाँ पर बनी होती हैं? तो अग्नि वेदिकाओं के प्रमाण मिलते हैं हमें कालीबंगा सभ्यता से, और ये चबूतरों पर बने होते थे।
कालीबंगा की नगर नियोजन व्यवस्था किस सभ्यता के समान थी? कालीबंगा की जो नगर नियोजन व्यवस्था है, वह किस सभ्यता के समान थी? तो यह सिंधु सभ्यता के समान थी। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। तो जिस तरीके से सिंधु घाटी सभ्यता में नगर नियोजन किस प्रकार था कि नगर जो है वहाँ पर सड़कें थी, वो पक्की थी और समकोण एक दूसरे पर काटती हुई थी, इसी तरीके से कालीबंगा सभ्यता में थी। कालीबंगा से प्राप्त नगरों में कृषि कहाँ की जाती थी? तो यहाँ कृषि जो है वो नगर में ना करके नगर की चार दीवारी के बाहर की जाती थी। कालीबंगा में मकान बनाने के लिए प्रयोग किया जाता था। तो ये हमने अभी क्वेश्चन पढ़ लिया था, रिपीट है कि यहाँ पर ईंटों का प्रयोग किया जाता था, तो जिसमें पक्की ईंटों का प्रयोग जो है वो विशेष तौर पर किया जाता था। गाय के मुख वाले प्याले किस सभ्यता से प्राप्त हुए हैं? गाय के मुख वाला प्याला जो है वह हमें किस सभ्यता से मिलता है? तो यह कालीबंगा सभ्यता से मिलता है, जिससे ये पता लगता है कि ये लोग गाय को भी पालते थे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, तांबे के बैल की मूर्ति कहाँ से प्राप्त हुई है? तो जिस तरीके से गाय के मुख वाला प्याला मिला है, उसी तरीके से यहाँ पर बैल की मूर्ति मिली है तांबे की। ठीक है, इसका मतलब क्या है कि ये लोग बैल भी पालते थे। तो यह कालीबंगा सभ्यता से हमें मिलती है। कांस्य का दर्पण किस सभ्यता से प्राप्त हुआ है? तो कांसा जो है वह कालीबंगा सभ्यता से हमें मिला है, तो यहाँ कांसे का दर्पण भी मिला है। किस सभ्यता से हमें हाथी दांत से बना हुआ कंघा मिलता है? तो कालीबंगा सभ्यता के लोग जो हैं, जो स्त्रियां थी, वो जो सौंदर्य के जो साधन होते थे उनका यूज करती थी। तो यहाँ पर एक विशेष प्रकार का कंघा मिला है जो कि हाथी दांत से बना था, तो ये कालीबंगा सभ्यता से हमें मिलता है। नेक्स्ट देखिए, कालीबंगा सभ्यता का विनाश का कारण क्या माना जाता है? अब इतनी अच्छी सभ्यता थी, नगरीय सभ्यता थी, फिर भी इसका विनाश हुआ, तो इसका कारण माना जाता है कि जो नदी है यानी घग्गर नदी है, उसका पानी सूख गया होगा और मरुस्थल के बढ़ने की वजह से ये सभ्यता का विनाश हुआ होगा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, उदयपुर के धूलकोट का संबंध किस सभ्यता से है? उदयपुर में धूलकोट का संबंध किस सभ्यता से है? तो यह आहड़ सभ्यता से है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, किस सभ्यता को पहले ताम्रवती के नाम से जाना जाता था? तो किस सभ्यता को जाना जाता था ताम्रवती के नाम से? तो वह आहड़ सभ्यता थी, ठीक है, जो कि 2000 ईसा पूर्व से 1200 ईसा पूर्व तक की मानी जाती है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 21, किस सभ्यता के मकानों से हमें छह चूल्हे प्राप्त हुए हैं? तो वह सभ्यता है आहड़ सभ्यता, यानी यहाँ पर संयुक्त परिवार जो है इसके प्रमाण मिलते हैं।
कौन सी सभ्यता जहाँ उच्च कोटि के चावल का उत्पादन किया जाता था? तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि उच्च कोटि के चावल का प्रयोग जो है वह किस सभ्यता से मिलता है? यह आहड़ सभ्यता से मिलता है, जिसे हम धूलकोट की सभ्यता भी कहते हैं। नेक्स्ट देखिए 23 क्वेश्चन, आहड़ सभ्यता में प्राप्त हुए चूल्हे किस प्रकार के हैं? तो यहाँ पर जो चूल्हे प्राप्त हुए थे वह भट्टी के आकार के थे। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 24 है कि कौन से स्थल के निवासी बर्तन बनाने की कला में दक्ष थे? तो इसका सही आंसर है आहड़ सभ्यता के निवासी। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 25, आहड़ सभ्यता से प्राप्त मिट्टी के बर्तन किस रंग में रंगे हुए थे? किस रंग में रंगे हुए थे? तो ये लाल काले रंग के थे, यानी लाल भूरे रंग के कहे जा सकते हैं। नेक्स्ट देखिए आहड़ सभ्यता में मकान किसके बने होते थे? आहड़ सभ्यता में मकान जो थे वो किसके बने होते थे? तो ये कच्ची ईंटों के और नींव जो थी वो पत्थर की। मकान तो कच्ची ईंटों के बने होते थे, लेकिन उनकी नींव जो होती थी वह पत्थर की बनी होती थी। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 27, किस सभ्यता से हमें 26 किस्म की मणियां, 6 तांबे की मुद्राएं, 3 मोहरें प्राप्त होती हैं? तो वह सभ्यता कही जाती है आहड़ सभ्यता, जहां हमें 26 किस्म की मणियां, 6 तांबे की मुद्राएं और 3 मोहरें प्राप्त हुई थी। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 28, धूलकोट के विध्वंस के बाद के यहाँ के लोगों ने कौन से नगर बसाए? तो यह सभ्यता जो है वो समाप्त हो जाती है और फिर यहाँ के लोग जो हैं वो आगे चल के नगर बसाते हैं, गुलुंड और भगवानपुरा जैसे नगर बसाते हैं। तो यहाँ तक ही हम करेंगे इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर। आहड़ सभ्यता हमने complete कर ली है, कालीबंगा सभ्यता हमने complete कर ली है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.